Hello everyone, welcome to tashuacademy। ये सीरीज है BANKING AND FINANCIAL AWARENESS 2021 का। इसमें पूरा फेब का कवर किया जाएगा, बीच में आपको जनवरी के और फिर आगामी जितने भी मंथ हैं मार्च, अप्रैल, मई, इस तरह के सारे बैंकिंग और फाइनेंशियल अवेयरनेस के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको प्रोवाइड किए जाएंगे। क्योंकि आगामी जितने भी बैंकिंग एग्जाम होने वाले हैं उन सब में बैंकिंग और फाइनेंशियल अवेयरनेस का रोल काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है, जो आपका सिलेक्शन सुनिश्चित करता है। तो इसीलिए अब से आपको अपनी पढ़ाई शुरू कर देनी, तो लगातार इस चैनल पर बने रहिए, इस वीडियो को सपोर्ट करिए और अपनी पढ़ाई अब से स्टार्ट कर दीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं बैंकिंग और फाइनेंशियल अवेयरनेस 2021 का video. Student, first of all आप वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने उन दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए जो इस एग्जाम की प्रिपरेशन करते हों। जिनको Telegram से जुड़ना है उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, उसे आप ऐड कर लें, क्योंकि जो भी नोटिफिकेशन होता है, लेटेस्ट नोटिफिकेशन होता है, वो Telegram में आपको दी जाती है। जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ें होती हैं वो सब कुछ वहीं पे सूचित किया जाता है। तो पहला क्वेश्चन आपका है कि 2019-20 के लिए लोकपाल योजनाओं के वार्षिक रिपोर्ट निम्नलिखित में से किसने जारी किया है। यहाँ पे पूछा जा रहा है कि जो लोकपाल योजनाएं हैं उनके संबंध में वार्षिक रिपोर्ट 2019-20 का निम्नलिखित में से किसने जारी किया है। क्या एसबीआई ने किया है, आरबीआई ने किया है, सेबी ने किया है, नाबार्ड ने किया है, एनपीसीआई ने किया है। तो सबसे पहले आप आंसर करिए कमेंट बॉक्स में, एक दो सेकंड आपसे मैं बातें कर रहा हूँ, इतने में आप आंसर जरूर कर दीजिएगा। तो जिसने भी किया है उसका आंसर आप लोग करिएगा। यहाँ पे आपसे दो तीन क्वेश्चन मैं करूँगा और कुछ चीज़ें आपको और इंपॉर्टेंट मैं बताऊँगा। तो इसका आंसर हो गया RBI. Reserve bank of India ने, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने जो लोकपाल योजनाएं हैं उनके लिए वार्षिक रिपोर्ट जारी किया है 2019-20 के लिए। आप मुझे यहाँ ये बताएं कि जो बैंकिंग लोकपाल का अपीलेट अथॉरिटी जो होता है, अपीलेट अथॉरिटी, ठीक है, बैंकिंग लोकपाल का, वो कौन होता है, ठीक है, ये आप कमेंट में करके ज़रूर बताइए। अब हम लोग जानेंगे कि ये जो बैंकिंग लोकपाल योजना है, ठीक है, ये आरबीआई ने वार्षिक रिपोर्ट में जारी क्या किया है। तो पहली चीज़ क्या है, उसने ये कहा है कि जो हमारे पास ग्रीवांस आए हैं, जो शिकायतें आई हैं, उसमें करीब करीब 65% बढ़ोतरी हुई है, ठीक है, 65% ज़्यादा इस बार हमारे पास शिकायतें आई हैं और उनमें से हमने 92% लगभग शिकायतों का निवारण किया है, ठीक है। तो ये काफ़ी अच्छा आरबीआई ने किया है, क्योंकि अगर उनके पास इस बार अगर समझ लो कि 100 शिकायतें थीं, फिफ्टी, सिक्सटी फाइव परसेंट ज़्यादा उनके पास आई तो इतनी बढ़ोतरी में आई है और उन्होंने पूरा मिलाकर 92% शिकायतों का निवारण किया है। और इस रिपोर्ट में आरबीआई ने क्या कहा है, आरबीआई ने ये कहा है कि हमारे तीन लोकपाल हैं, ठीक है, टोटल लोकपाल कितने हैं, तीन। पहला कौन सा है, वह है बैंकिंग लोकपाल, ठीक है, बैंकिंग लोकपाल जिसका मैंने अभी आपसे क्वेश्चन पूछा है कि जो बैंकिंग लोकपाल है उसकी अपीलेट अथॉरिटी कौन है, ठीक है, ये आप कमेंट में जरूर करके बताइएगा। दूसरा कौन है, गैर बैंकिंग वित्तीय कंपनी, आपने एनबीएफसी का नाम सुना होगा, एनबीएफसी जिसको नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनी बोलते हैं, तो ये भी आरबीआई का लोकपाल है। और तीसरा कौन सा लोकपाल है? वो है लोकपाल और डिजिटल लेन देन संबंधी लोकपाल, ठीक है। लोकपाल और जो डिजिटली जो भी लोकपाल है वो सारे लोकपाल हैं, तीन तरह के लोकपाल आरबीआई में हैं। अब आरबीआई का ये कहना है कि जो एक इंडिविजुअल पर्सन है यानी एक आम आदमी है, वो अपनी शिकायतों को लेकर इन तीनों लोकपाल में से किसी एक लोकपाल से संपर्क जरूर कर सकता है। यानी बैंकिंग से जुड़ी कोई भी आपकी शिकायत हो, कोई प्रॉब्लम हो, तो आप इन तीनों लोकपाल में से किसी भी एक लोकपाल में अपनी शिकायत, आम आदमी की जो शिकायत है ना, कोई इंडिविजुअल पर्सन का बैंकिंग से रिलेटेड कोई शिकायत है, तो इन तीनों लोकपाल में से वो किसी से संपर्क कर सकता है और अपनी शिकायतें यानी अपनी ग्रीवेंस लॉन्च कर सकता है और वो लोकपाल इनकी शिकायतों का निस्तारण करेंगे। और इस लोकपाल में आरबीआई ने और क्या कहा? आरबीआई ने ये कहा कि बैंकिंग लोकपाल में, ठीक है, शिकायतें किन से जुड़ी आई थी? एटीएम से संबंधित शिकायतें काफ़ी आई थी, ठीक है, एटीएम का पूरा नाम आप बताइएगा। जो डेबिट कार्ड है हमारे, ठीक है, इनसे जुड़ी शिकायतें हमारे पास आई थी। जो मोबाइल और इलेक्ट्रॉनिक जितने भी मतलब इलेक्ट्रॉनिक तरीके से हम बैंकिंग करते हैं, ठीक है, इलेक्ट्रॉनिक तरीके से जो भी बैंकिंग करते हैं, इनसे जुड़ी शिकायतें हमें काफ़ी देखने को मिली है। ये भी आरबीआई ने अपनी इस रिपोर्ट में, लोकपाल योजना की जो वार्षिक रिपोर्ट है, इसमें उन्होंने बताया है। आरबीआई ने यह भी कहा है कि जो हमारे एनबीएफसी हैं, ठीक है, नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनी है, इन्होंने क्या किया है कि जो लोकपाल का जो भी रूल्स है, रेगुलेशन है, उनका पालन नहीं किया है और इनकी जो मतलब पारदर्शिता है उसमें कमी है। ये शुल्क वसूलते हैं और सबसे ज़्यादा शुल्क वसूलने का इन पे काफ़ी शिकायतें हैं कि ये बिना किसी इन्फॉर्मेशन के शुल्क हमसे ले लेते हैं। और जो भी डिजिटल लेन देन लोकपालों का फंड है, ठीक है, ट्रांसफ़र का है, उसमें सबसे ज़्यादा शिकायतें मिली हैं। तो ये सारी चीज़ें जो है आरबीआई ने अपनी रिपोर्ट में शामिल किया है 2019-20 में। तो यहाँ पे एक दो चीज़ें बस आपको जानने के लिए हैं कि जैसे सबसे ज़्यादा शिकायतें किस चीज़ से मिली हैं, ठीक है, ये कितनी लोकपाल हैं और कौन सा व्यक्ति कहाँ पे लॉन्च कर सकता है। अच्छा, आप मुझे ये भी बताइएगा कि अगर कोई व्यक्ति है जो बैंकिंग लोकपाल में अपनी शिकायत दर्ज करता है तो कितने महीने या कितने साल के अंदर उसे दर्ज करने का एक राइट है कि इतने दिनों के अगर कोई उसका कोई एक्ट हुआ है उसके खिलाफ या कोई चीज़ें उसको प्रॉब्लम हुई हैं तो उसको कितने दिनों के अंदर उसमें लॉन्च कर सकता है। यहाँ पर आप एक प्रश्न का आंसर करिए कि अगर किसी व्यक्ति को बैंकिंग से जुड़ी कोई प्रॉब्लम हुई है तो वो कितने दिनों के अंदर बैंकिंग लोकपाल में अपनी शिकायत दर्ज कर सकता है, और अगर शिकायत दर्ज हो जाती है तो बैंकिंग बैंक बैंकिंग लोकपाल के द्वारा उसे कितना जो है अमाउंट उस क्षतिपूर्ति के लिए दिया जा सकता है, या मेंटल अगोनी के लिए, ठीक है, मेंटल अगोनी के लिए कितना रुपया दे सकता है। तो ये दोनों चीज़ों का आंसर आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर करिएगा। ये क्वेश्चन आपसे हमेशा पूछे गए हैं तो ये भी आपका क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इन सब का आंसर ज़रूर करिएगा।
निम्नलिखित में से किसने प्रवासी श्रमिकों पर राष्ट्रीय मसौदा नीति तैयार किया है? देखिए, प्रवासी श्रमिक का जो ये टर्म है ना, प्रवासी श्रमिक, ये लॉकडाउन में काफ़ी चर्चा में रहा है। तो इस पे जो राष्ट्रीय मसौदा नीति है वो किसने तैयार किया है? केंद्र सरकार ने, नीति आयोग ने, राज्य सरकार ने या प्रवासी मंत्रालय ने, या सभी ने मिलकर किया है? तो इसमें आपका आंसर होगा नीति आयोग, ठीक है। नीति आयोग, एन I T I, NITI Aayog है इसका पूरा नाम। सबसे पहले आप मुझे कमेंट में लिखेंगे। और ये नीति आयोग योजना आयोग की जगह पर किस डेट और या किस सन में आया हुआ था, ये भी आप मुझे कमेंट में करके बताएंगे। तो ये दोनों को आंसर आप कमेंट में जरूर करके मुझे बताइएगा। नीति आयोग के द्वारा जो ये श्रमिकों पर राष्ट्रीय मसौदा नीति जारी किया गया है, ठीक है, इसमें पहली चीज़ें जो हैं, दो चीज़ों का इसमें जिक्र किया गया है। पहली चीज़ है डीबीटी, ठीक है, डीबीटी का जिक्र किया गया है। डीबीटी का मतलब डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र, यानी जो जितना भी सरकार के द्वारा जो भी योजनाएं दी जा रही हैं ना प्रवासी श्रमिकों को, उसमें पहला जो है वो नगद हस्तांतरण है, यानी जो भी योजनाएं हों वो सीधे उसका लाभ उनके खातों में दिया जाए। ये पहली चीज़ हो गई। और दूसरी चीज़ क्या है? दूसरी चीज़ है कि जो उनकी स्किल्स है, ठीक है, स्किल्स को डेवलप करना है, उनकी स्किल्स को डेवलप करना है और उनकी जो क्षमता है, ठीक है, जो उनकी स्ट्रेंथ है, उसमें जो भी चीज़ें उनकी समस्या आ रही हैं, प्रॉब्लम्स आ रही हैं, उनको हटाने का प्रयास करना है। तो नीति आयोग के द्वारा ये श्रमिकों पर जो प्रवासी श्रमिक थे उन पर एक राष्ट्रीय मसौदा नीति जारी किया गया है। आप यहाँ पे कमेंट करके एक चीज़ और बताएं कि ये प्रवासी दिवस जो होता है कब मनाया जाता है। न्यू डेवलपमेंट बैंक की स्थापना निम्नलिखित में से किसके द्वारा की गई थी? एनडीबी का आपने लोगों ने नाम बहुत सुना होगा, एनडीबी न्यू डेवलपमेंट बैंक, जिसको नया विकास बैंक भी बोलते हैं। तो इनमें से किनके द्वारा इसकी स्थापना की गई थी? तो इसकी स्थापना की गई थी ब्रिक्स कंट्री के द्वारा। ब्रिक्स में कितने देश हैं? तो ये भी आप मुझे कमेंट में करके बताइए। इन्हीं के द्वारा जो है न्यू डेवलपमेंट बैंक की स्थापना की गई थी। एनडीबी के द्वारा N I I F, N I I F इसका मतलब है नेशनल इन्वेस्टमेंट इंफ्रास्ट्रक्चर फंड, ठीक है, जिसको राष्ट्रीय निवेश और अवसंरचना कोष बोला जाता है। इसमें फंड्स ऑफ फंड के लिए जो है इन्होंने हंड्रेड मिलियन डॉलर, ये याद रखिएगा, हंड्रेड मिलियन डॉलर की घोषणा की है कि hundred million dollar fund of fund में ये देंगे, ठीक है, एनडीबी के द्वारा कहा गया है। तो ये अमाउंट जरूर याद रखिएगा कि सौ मिलियन डॉलर का जो है फंड्स ऑफ फंड में इन्होंने प्रतिबद्धता की घोषणा कर दी है एनआईआईएफ के द्वारा। तो यहाँ पे आपको जानने को मिला। अच्छा, न्यू डेवलपमेंट बैंक का हेडक्वार्टर कहाँ है, आप ये मुझे कमेंट में करके बताएंगे। देखिए, जितना आप सर्च करेंगे उतनी नॉलेज आपकी बढ़ेगी। तो यहाँ पे हर एक क्वेश्चन का आंसर आप कमेंट में जरूर करिएगा। पृथ्वी मंत्रालय ने भारत के लिए नीली अर्थव्यवस्था, नीली अर्थव्यवस्था किसे कहते हैं? जो समुद्री में जितनी चीज़ समुद्र में होती है ना, मछली वछली ये सब पकड़ना वगैरह, तो जितनी भी अर्थव्यवस्था भारत के लिए होती है ना, वो नीली अर्थव्यवस्था कहलाती है। नीति के कितने प्रारूप को दस्तावेज में शामिल किया गया है? यानी पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय ने भारत के लिए एक नीली अर्थव्यवस्था नीति का एक प्रारूप जारी किया है, ठीक है। तो उस प्रारूप में कितने दस्तावेजों को शामिल किया गया है? तो टोटल दस्तावेज कितने हैं? वह हैं सात।
नीली अर्थव्यवस्था नीति में प्रारूप दस्तावेज जो जारी किया गया है उसका मुख्य उद्देश्य क्या है? तो उद्देश्य उसमें कई हैं, जैसे ये जो हमारा ब्लू इकोनॉमी है, ठीक है, ये हमारा क्या करेगा, हमारे भारत के जीडीपी में काफ़ी योगदान करेगा, पहली चीज़ हो गई। दूसरी चीज़ क्या हो गई कि जो तटीय समुदाय के लोग हैं, जो तट पे मानी जो समुद्र के तट पे जो रहे हैं समुदाय के लोग, उनके लाइफ स्टाइल में सुधार लाना होगा, उनके जीवन में सुधार लाने की बात की जा रही है। और जो हमारा बायोडाइवर्सिटी यानी जैव विविधता है, ठीक है, समुद्री में जो जैव विविधता है उनको हमको क्या करना है, संरक्षित रखना है। समुद्र के क्षेत्रों को, उनके संसाधन को, उनकी राष्ट्रीय सुरक्षा को हम लोग क्या करेंगे, एक उसको मतलब सुरक्षित रखेंगे। तो ये सारे उद्देश्य जो है इस दस्तावेज में शामिल किए गए हैं और टोटल जो दस्तावेज हैं वो हैं सात, तो ये याद रखिएगा। एसडीजी का भी नाम आपने सुना होगा, एसडीजी सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल, जो इसमें चौदह नंबर का एसडीजी है ना, फोर्टीन नंबर का, ठीक है, वो ये कहता है कि जो हमारे महासागर हैं, जो हमारे सागर हैं या जो हमारे समुद्री संसाधन हैं, उनका संरक्षण और उनका जो है सस्टेनेबल यूजेस करना हमारा जो है प्रथम लक्ष्य है। तो एसडीजी फोर्टीन में क्या शामिल है, नीली अर्थव्यवस्था संबंधी चीज़ें शामिल है। ये भी एक चीज़ आप ध्यान रखिएगा। अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी ने भारत ऊर्जा परिदृश्य 2021 को जारी किया है, जिसमें भारत अगले दो दशकों में ऊर्जा मांग में करीब करीब 25% की वृद्धि करेगा और वह 2030 तक यानी 2030 तक यूरोपीय संघ को पीछे छोड़कर दुनिया का कितने नंबर का सबसे बड़ा, यहाँ पे एक चीज़ ध्यान रखिएगा, सबसे बड़ा ऊर्जा उपभोक्ता बन जाएगा। तो ये बन जाएगा तीसरे नंबर का, ठीक है। यानी अब जो है ऊर्जा के मामले में तीसरा सबसे बड़ा उपभोक्ता कौन सा देश होगा, भारत होगा, वो भी 2030 तक। और किसको पीछे छोड़ेगा, यूरोपीय संघ को, क्योंकि भारत जो है अगले दो दशकों में करीब करीब अपने ऊर्जा क्षेत्र में 25% की वृद्धि करेगा, 25% की वृद्धि इंक्रीज करेगा, जिससे वो वर्ल्ड का तीसरे नंबर का सबसे बड़ा ऊर्जा उपभोक्ता बन जाएगा। आरबीआई के द्वारा प्राथमिक शहरी सहकारी बैंकिंग क्षेत्र हेतु किस समिति का गठन किया गया है? यहाँ पे आंसर होगा एन एस विश्वनाथन कमेटी, ठीक है, एन एस विश्वनाथन समिति का जो है वो गठन किया गया है। ये क्या करेगा, ये प्राथमिक सहकारी बैंकिंग क्षेत्र हेतु यानी इसमें कैसे सुधार किया जाए या किन चीज़ों को और शामिल किया जाए, इनकी सिक्योरिटी को कैसे बढ़ाया जाए, ठीक है, तो इन सब चीज़ों के लिए आठ सदस्य का एक पैनल गठित किया गया है, जिसके अध्यक्ष हैं एन एस विश्वनाथन कमेटी, आप कह सकते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बिजली और शहरी क्षेत्र की तीन प्रमुख परियोजनाओं का शिलान्यास किया है। यह परियोजनाएं किस राज्य में इनका उद्घाटन किया है? यानी पीएम के द्वारा बिजली और शहरी क्षेत्र की तीन प्रमुख योजनाओं का शिलान्यास किया गया है। ये परियोजनाएं किस राज्य में शुरू की गई हैं? तो वो राज्य है केरल। वो राज्य है केरल। केरल में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने तीन बिजली परियोजनाओं का और शहरी क्षेत्रों का शिलान्यास किया है। पहला कौन सा है? तो ये तीनों का नाम आप याद रखें, पहला, दूसरा, तीसरा आप नोट कर लें। एक है पुगलूर त्रिशूर पावर, पुगलूर त्रिशूल पावर ट्रांसमिशन परियोजना, ठीक है, पहला ये है, मैं फिर से रिपीट कर दे रहा हूँ, पुगलूर त्रिशूर पावर ट्रांसमिशन परियोजना। दूसरा है कासरगोड सौर ऊर्जा परियोजना, दूसरा है कासरगोड सौर ऊर्जा परियोजना, और तीसरा कौन सा है? स्मार्ट सड़क परियोजना, ठीक है। ये तीन चीज़ों का उद्घाटन, शिलान्यास नरेंद्र मोदी ने केरल राज्य में किया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 17 फरवरी 2021 को कितने किलोमीटर लंबी रामानाथन, रामानाथपुरम थुथुकुडी प्राकृतिक गैस पाइपलाइन राष्ट्र को समर्पित किया है? तो ये है 143 यानी 143, 143 किलोमीटर का ये प्राकृतिक गैस पाइपलाइन है जो पीएम नरेंद्र मोदी ने रामानाथपुरम थुथुकुडी प्राकृतिक गैस पाइपलाइन राष्ट्र को समर्पित किया है। कितने राज्यों से होकर जुड़ेगा? तो एक है तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक और पुदुचेरी, ठीक है। ये चार राज्यों में मिलकर एक सौ तिरालीस किलोमीटर ये प्राकृतिक गैस पाइपलाइन को जो है इन पूरे राज्यों में परियोजना को शिलान्यास किया है पीएम नरेंद्र मोदी के द्वारा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से 18 फरवरी 2021 को किस राज्य में महाबाहु ब्रह्मपुत्र कार्यक्रम का शुभारंभ किया है? तो वो राज्य है असम, ठीक है। अगर आप ब्रह्मपुत्र जानते होंगे किस कहाँ पे जाकर वो गिरती है, उससे भी आप इस आंसर को कनेक्ट कर सकते हैं। असम में, असम में शुरू किया गया है महाबाहु ब्रह्मपुत्र कार्यक्रम। महाबाहु ब्रह्मपुत्र कार्यक्रम शुरू करने का बस एक पर्पज है कि जो इंडिया है हमारा ना, भारत, भारत जो है पूर्वोत्तर से, यानी जो हमारे पूर्व में सात राज्य है ना, उसमें से असम है, तो उनसे इनकी कनेक्टिविटी किस तरह से की जाए, काफ़ी अच्छा कनेक्टिविटी कैसे प्रदान किया जाए, तो इन चीज़ों के लिए ये कार्यक्रम लॉन्च किया गया है। तो जिससे हमारे पूर्व पूरब के हिस्से और हमारे भारत के जो हिस्से हैं ना, इनमें जो है उनके आसपास रहने वाले लोग या वहाँ की चीज़ों का कैसे हम इस तरह से संपर्क करेंगे, उसी के बारे में ये महाबाहु ब्रह्मपुत्र कार्यक्रम नरेंद्र मोदी के द्वारा शुरू किया गया है। यहाँ पर ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस का नाम आप लोगों ने सुना होगा। उन्होंने दो पोर्टल लॉन्च किया है, पहला है कार्गो डेटा और दूसरा है पानी पोर्टल। तो इन दोनों के भी नाम याद रखिएगा। आपसे अगर क्वेश्चन पूछा जाता है कि ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस के द्वारा उन दो पोर्टल का क्या नाम है, तो पहले पोर्टल का नाम है कार्गो डेटा और दूसरे पोर्टल का नाम है पानी पोर्टल। तो जो कार्गो डेटा है वो क्या करेगा, ये पोर्टल जो होगा कार्गो डेटा पोर्टल, ये रियल टाइम आधार पर कार्गो और क्रूज डेटा को मिलाएगा। जो हमारे कार्गोज डेटा है और क्रूज डेटा है, इनको जो है एक दूसरे में रियल टाइम बेसिस पे इनको क्या करेगा, मिलाएगा। दूसरा क्या है, जो पानी पोर्टल है, पानी पोर्टल का पूरा नाम है portal for asset and navigation, portal for asset and navigation information, ठीक है। नेविगेशन इंफॉर्मेशन की बात कर रहा है, यानी जो हमारे नदी जल पर्यटन और बुनियादी ढांचे हैं ना, इनके बारे में कितनी जानकारियां हम प्रदान कर रहे हैं, इनकी जो समस्याएं हैं इनका समाधान कर रहे हैं, तो इनके लिए दूसरा पोर्टल है जिसको हम बोलेंगे portal for asset and navigation information.
तो इन दो पोर्टल का नाम आप जरूर याद रखिएगा, ठीक है। बस आज के वीडियो में इतना ही, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। God bless you to all, thank you for watching. Video को लाइक जरूर कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को जरूर शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। Thank you for watching.